बिहार सीएम नीतीश कुमार अपने ड्रीम प्रोजेक्ट गंगाजल उद्वहन योजना का लोकार्पण करने नालंदा जिले के घोड़ा कटोरा पहुंचे, जहां उन्होंने लोकार्पण के बाद कहा कि इस योजना से नालंदा, नवादा और गया जिले के लोगों को पूरा लाभ मिलेगा। लोगों को शुद्ध पेयजल के साथ साथ सिंचाई की भी सुविधा मिलेगी। उन्होंने कहा कि इस योजना से जुड़े कई महत्वपूर्ण जानकारियां हम देते रहेंगे। राज्यसभा जिसे भेजा जा रहा है इस सवाल पर रिपीट, राज्यसभा किसे भेजा जा रहा है इस सवाल पर सीएम ने चुप्पी साध ली। हालांकि मुख्यमंत्री जब भी नालंदा आए हैं तब उन्होंने बड़े फैसले ही लिए हैं, मगर इस बार उन्होंने अपने फैसलों के बारे में खुलासा नहीं किया। राजनीतिक गलियारों में इस बात की खलबली मची हुई है कि आरपी सिंह की जगह नीतीश कुमार किसे राज्यसभा भेजने वाले हैं, यह अभी तक साफ नहीं हुआ है। हालांकि इस प्रोग्राम में आरसीपी सिंह के गुट का कोई भी कार्यकर्ता दिखाई नहीं दिया। वहीं इस कार्यक्रम में पहुंचकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने क्या कुछ कहा, सुनिए।
लेकिन असल काम जो होगा वो बरसात के समय में ही जो 4 महीने हम लोगों ने तय किया है वहाँ से पानी लेंगे और यहाँ पर और यहाँ से फिर 3 जगहों पर जाएगा और वहाँ पर उसको प्यूरिफाई किया जाएगा, शुद्ध किया जाएगा और तब लोगों के वितरण के लिए वो सब होगा।
चलो चलिए थोड़ा नीचे कर लीजिए।
ये सब पहले से एक एक चीज़ तय है और उसके लिए काफ़ी बार मीटिंग कर चुके हैं। और आज जो हम आए हैं ये तो देख ही लिया कि ठीक है, अब यहाँ तक आने की स्थिति हो गई है। अभी हम सब जगह जाकर के देखेंगे कि भाई हम तो चाह रहे हैं कि इसी साल शुरू तो कर दे कम से कम वहाँ से ला करके लोगों को सप्लाई करने का।
माइक आ रहा है,
तो कहाँ पर पहले ले जाएंगे लोग पानी को और वहाँ से और कौन डिस्ट्रीब्यूट उनको जो करना है जिस एजेंसी को, तो उसको भी हम लोग देखेंगे।
थोड़ा सा नीचे रखिए ना भैया।
यहाँ वाला काम तो अनेक बार देख चुके हैं, यहाँ तो हो गया, यहाँ पर आएगा और यहीं से फिर जाएगा गया की ओर। और यहीं से हम बार बार कह रहे हैं कि सिर्फ यहीं से नहीं बल्कि नवादा के भी पास बना देना चाहिए और पहले भी उसके लिए हम लोगों ने।
ये हाथ थोड़ा सा पीछे हटाइए ना, वैसे ही रहो यार।
Indiapost news के लिए नालंदा से दीपक विश्वकर्मा की रिपोर्ट।